हेलो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो के अंदर मैं आपको सिखाऊंगा pakistani Kameez की cutting किस तरीके से की जाती है। काफ़ी ट्रेंडिंग में है और काफ़ी लोग पूछते हैं सर बॉडी का मेजरमेंट लेके हम इसमें कितना प्लस करें जो कि pakistani Kameez की लुक आए। तो ये पूरा ट्यूटोरियल आपको इसी वीडियो में सीखने के लिए मिलेगा, तो ये सीखने के लिए इस वीडियो को एंड तक जरूर देखना। साथ ही दोस्तों चैनल पर नहीं हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर देना, और अगर आप घर बैठे काम सीखना चाहते हैं तो स्क्रीन पे दिए गए नंबर पर आप WhatsApp मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। देखिए दोस्तों ये डमी है, इसमें मैं आपको एक बार समझा रहा हूँ। यहाँ पर आपको इंची टेप से इस तरीके से बॉडी का मेजरमेंट लेना है। तो जैसे नॉर्मल मेजरमेंट लेते हैं बिल्कुल वैसे मेजरमेंट लेना है। एक फिंगर डालकर नाप आ रहा है थर्टी सेवन चेस्ट का, इसी तरीके से कमर का, इसी तरीके से हिप का नाप आपको लेना है। मेन है इसके अंदर कि कितना हम इसमें प्लस करेंगे, यानी कितनी हम लूजिंग देंगे pakistani Kameez cutting करने के लिए। तो चलिए ये सिखाते हैं। तो यहाँ पे दोस्तों आप नाप देख लीजिए, इसमें मैंने चेस्ट, वेस्ट, हिप इन तीन के नाप से आपको कितना प्लस करना है ये बताऊंगा। उसके बाद ये बाजू का नाप है। तो सबसे पहले चेस्ट का नाप कितना है, सैंतीस इंच। तो यहाँ पे देखिए सैंतीस, इसमें प्लस करेंगे pakistani Kameez में पाँच इंच, तो नाप हो जाएगा सैंतीस और पाँच बयालीस। ठीक है, ये हमारा तैयार नाप हो गया। यहाँ पे हम लिख देते हैं चेस्ट। ठीक है, उसके बाद दोस्तों वेस्ट यानी कि कमर कितना नाप है, तीस इंच। यहाँ पे हम लेंगे तीस, इसमें प्लस करेंगे दोस्तों हम चार इंच। अगर आपको लूज पहनना है तो आप यहाँ पे पाँच भी प्लस कर सकते हो। तो तीस में चार प्लस करेंगे, नाप कितना हो जाएगा, चौंतीस इंच। ये हो गया आपका कमर का नाप। ठीक है, उसके बाद दोस्तों यहाँ पे नाप है आपका हिप का उनतालीस इंच। तो यहाँ पर हिप है उनतालीस, इसमें भी प्लस करेंगे दोस्तों पाँच इंच, नाप हो जाएगा आपका फोर्टी फोर यानी कि चवालीस इंच। ये हो गया आपका हिप का नाप। तो यहाँ पे देखिए दोस्तों हिप का जो नाप है वो है चवालीस इंच। तो चवालीस को जब हम चार जगह भाग करेंगे तो चवालीस का आधा हो गया बाईस, बाईस का आधा हो गया ग्यारह, ग्यारह में हमें यहाँ पे तीन इंच प्लस कर लेना, नाप होगा कितना, चौदह इंच। तो यहाँ पे इंची टेप लेके आप चौदह इंच पे निशान लगा लें। तीन की जगह आप यहाँ ढाई इंच भी प्लस कर सकते हैं। तो हम यहाँ पे ढाई प्लस करके साढ़े तेरह पे निशान लगा लेते हैं। ये हमें चाक फोल्ड के लिए मार्जिन चाहिए होता है। ठीक है, तो ये हो गया साढ़े तेरह। नीचे भी हमें इसी तरीके से साढ़े तेरह इंच पे एक निशान लगा लेना है और उसके बाद हम इन दोनों को इस तरीके से पकड़ेंगे। ठीक है, और इसे टाइट करके, क्योंकि ये सीधी साइड है, टाइट करके खींच के आगे की तरफ कपड़े को करेंगे और यहाँ पे हमारा कपड़ा सेट हो जाएगा। ये देखिए बहुत आराम से सेट हो चुका है। इस पे मैं आयरन भी नहीं कर रहा तब भी आराम से ये बैठ चुका है। अब इसके बाद देखिए दोस्तों यहाँ पर हमें एक निशान लगाना है। आपको मालूम है घेरा फोल्ड करने के लिए हम निशान लगाते हैं। उसके बाद एक निशान दोस्तों यहाँ पे हम लगा देंगे कपड़ा सीधा करने के लिए। अब इंची टेप को हमें यहाँ रखना है, जितनी आप लंबाई पहनना चाहते हो। हम लंबाई बनाएंगे चालीस इंच, तो इंची टेप को ऐसे रखेंगे और ऊपर तक लेके आएंगे। अब इस साइज में दोस्तों हमें यहाँ पर इस तरीके से लंबाई का निशान लगा लेना है।
यहाँ पे निशान लगा के दोस्तों हमने इसे सीधा मार्क कर लिया। अब इसका जो शोल्डर है दोस्तों वो है पंद्रह इंच का, ठीक है, मैंने नाप नहीं बताया था आपको, तो पंद्रह का आधा हो गया साढ़े सात इंच। हमें यहाँ पर इस तरीके से निशान लगा लेना है। अब pakistani सूट में दोस्तों दो तरीके की चीज़ें होती हैं, या तो बैक से कॉलर होता है या फिर वो छोटा गला पहनते हैं। अगर आप बैक से गला पहनते हैं तीन से चार इंच के आसपास, तो जितना शोल्डर होगा उसका हाफ रख देंगे। अगर कॉलर वाला पहने तो इसके अंदर आपको बाजू का मार्जिन ऐड कर लेना, सिंपल इतना ही और कुछ नहीं करना। तो यहाँ पे हमारा तीरे का हाफ कितना हो गया साढ़े सात, हमने यहाँ पे निशान लगा दिया। हम बैक से गला तीन इंच चार इंच के आसपास बनाएंगे तो हम इसमें बाजू का मार्जिन ऐड नहीं करेंगे। अब जितना यहाँ पे हमारा साढ़े सात शोल्डर आ रहा है, बस आपको इंची टेप लेना है और यहाँ पर उसमें आधा इंच प्लस करके साढ़े सात शोल्डर का हाफ हो गया, आधा इंच प्लस करके आर्म लेंथ का निशान लगा लेना है, ठीक है। ये चीज़ समझ आ गई। अब इसमें किसका जिसका शोल्डर जितना भी हो आपको ये चीज़ यूज़ कर लेनी है, परफेक्ट आती है। उसके बाद यहाँ पे आपको कमर का निशान लगाना है, तो कमर की लेंथ आएगी यहाँ पर दोस्तों पंद्रह इंच पे। उसका हिप का निशान लगाना है, हिप जहाँ से ओपन होंगे चाक ये लगाएंगे हम साढ़े इक्कीस पे। इन तीनों में नाप को हम स्केल की मदद से सीधा करेंगे। अब देखिए दोस्तों हमने यहाँ पर तीनों मेजरमेंट को सीधा कर लिया मार्क। अब यहाँ पे हम गले का ब्रॉड रख लेते हैं तीन इंच, ये आप हर किसी में रख सकते हो, पौने तीन कर सकते हो, तीन पौने तीन ओके है, ठीक है। उसका जहाँ पे शोल्डर है उस जगह पर आपको एक इंच यहाँ पे निशान करना है डाउन का। फिर जितना मेजरमेंट हमने यहाँ पे लिया था साढ़े सात, सेम आपको साढ़े सात का एक निशान यहाँ पे लगाना है। इसके बाद एक इंच अंदर की तरफ आपको एक निशान लगाना है, ठीक है। ये दो निशान लग जाएंगे। अब इन दोनों का क्या काम है आपको मैं समझा देता हूँ। यहाँ से आपको एक इंच डाउन वाले निशान पर इस तरीके से डाउन में निशान लगाना है और उसके बाद इस निशान को इन दोनों निशानों से मिलाना है। ये देखिए आराम से आपको दिखता होगा मार्क, इस तरीके से आपको ये मिलाना है। अब ये मिलाने के बाद दोस्तों हमारा निशान लग चुका है फ्रंट क्रॉस का, बैक क्रॉस का। अब यहाँ पे अपना मेजरमेंट रखेंगे। मेजरमेंट कौन सा होगा दोस्तों, जो हमने यहाँ पर प्लस किया है ना वो मेजरमेंट रखेंगे। जैसे कि बयालीस नाप तैयार है तो इसको हम भाग करेंगे चार जगह, जो भी नाप आएगा वो हमें रखना है। तो बयालीस का आधा हो गया आपका इक्कीस, इक्कीस का आधा हो गया साढ़े दस। तो साढ़े दस का मेजरमेंट हमें इस तरीके से यहाँ पर निशान लगा देना है, ठीक है। सिंपल आपको इस तरीके से लगाना है। इसी तरीके से कमर का नाप, कमर का नाप है चौंतीस इंच, चौंतीस का हमारा चार जगह भाग करेंगे नाप आएगा साढ़े आठ, ठीक है। इस तरीके से लगाना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप देखेंगे हिप का नाप कितना आ रहा है चवालीस, चवालीस का एक चौथाई कितना हो गया ग्यारह इंच। इस तरीके से हमें निशान लगाना है। घेरा आपको बिल्कुल सीधा लेना है तो ग्यारह पे लगा दें, थोड़ा एक्स्ट्रा लेना है तो आप सवा ग्यारह कर लें। ये आपकी होगी मार्किंग। मार्किंग करने के बाद अब आपको यहाँ पर कर्व स्केल लेना है। इसको हम इस तरीके से रखेंगे एक निशान से कमर वाले निशान तक, यानी चेस्ट के मार्क को आपके कमर को मार्क को मिलाना है और इस तरीके से निशान लगा देना है। फिर स्केल को ऐसे ले जाएंगे, फिर कमर से लेके हिप के मार्क को इस तरीके से मिलाएंगे तो यहाँ भी निशान लगा देंगे। फिर इसको हटा देना है, फिर लेना है सीधा स्केल, इसको हिप के मार्जिन के पास से, ठीक है, चाक के मार्जिन को मिला देना और इसको इस तरीके से निशान लगा देना है। तो आप देखेंगे यहाँ पे आपकी सिलाई आएगी। अब आप यहाँ पे जितना एक्स्ट्रा मार्जिन देना चाहते हो उतना एक्स्ट्रा बढ़ा के हम इसे cutting कर लेंगे। तो तकरीबन हम इसमें डेढ़ इंच के आसपास चाक का फोल्ड देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने निशान लगा दिया। अब इस जगह पर हमें इस तरीके से देखिए एक शेप बना देनी है। इस जगह पे आप कर, अगर आपसे ये शेप सही से नहीं बनती, फ्रेंच कर्व का भी यूज़ कर सकते हो, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं होगी। और इस तरीके से हम यहाँ पे निशान लगाएंगे तो ये हो जाएगा फ्रंट क्रॉस का। तो ध्यान से देखिए, ये फ्रंट का निशान है, ये बैक का निशान है। और अब हम करेंगे इसकी cutting. cutting करने के लिए जो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ बिल्कुल वैसे cutting करना। अक्सर लोग गलती कर देते हैं, वो क्या गलती होती है ये भी मैं समझा दूंगा आपको। पहले इसे सीधा कट करना है, फिर इसे करेंगे हम डाउन में कट। डाउन में कट करने के बाद दोस्तों हम इसको इस तरीके से cutting करेंगे। अच्छा, मैं ये cutting कर रहा हूँ क्योंकि ये ऊपर खाली है। अगर आप डबल कपड़ा फोल्ड करके cutting करो तो ये ऐसे मत करना। फिर जहाँ से हमने कैंची ले गए थे यहीं से हम इसको इस तरीके से बैक वाले पल्ले को देखिए, जैसे जैसे मैं cutting कर रहा हूँ सेम आपको इसी तरीके से cutting कर लेना है। और जितना मार्जिन आप देना चाहते हो, ठीक है, इस तरीके से निशान ले जाओ, लेकिन इक्वल मार्जिन देना। और नीचे तक आपको जो निशान हमने लगाया उस पर हम cutting कर लेंगे। देखिए नीचे से घेरे पे भी हम इसको cutting कर लेंगे, इससे कपड़ा हमारा सीधा हो जाएगा, ठीक है। एक कट हमारा यहाँ पर आएगा, एक हिप के पास आएगा, एक कमर के पास आएगा, एक हमारा चेस्ट का आएगा। और एक चीज़ बताना आपको मैं भूल गया, इसमें ध्यान दीजिए, pakistani Kameez में जो चेस्ट का मेजरमेंट होता है वो आर्मो लेंथ पे होता है। आप नॉर्मल प्रॉपर फिटिंग पहनते हैं तो उसमें जो डॉट लेंथ आती है वहाँ भी हमें एक निशान लगाना होता है, लेकिन pakistani Kameez में आपको यहीं पे ही चेस्ट का मार्क लगाना, इस चीज़ का आपको ध्यान रखना है। जब आपकी पूरी कमीज़ ये cutting हो जाएगी उसके बाद आप बैक पल्ला भी सेम इसी तरीके से cutting कर लीजिए। जब बैक पल्ला आपका cutting हो जाएगा तो फ्रंट वाले पार्ट को अलग निकालना है। उसके बाद यहाँ पे गले का ब्रॉड और ये फ्रंट वाले जो निशान है ना, इसको आप इस तरीके से तकरीबन पौना इंच नीचे से इस तरीके से कैंची की मदद से cutting करेंगे, ठीक है, और इसको यहाँ पर इस तरीके से हटा लेंगे। तो यहाँ पर हमारा जो है फ्रंट पल्ला cutting हो जाता है। तो आपका बैक पल्ला फ्रंट पल्ला cutting करने का तरीका मैं बता चुका हूँ कैसे होगा, बस यही चीज़ होती है। अब इसके बाद आप जब इसको बना के अपने कस्टमर का बना रहे हो या खुद का बना रहे हो तो आप बिल्कुल इसी तरीके से दोस्तों इसी निशान पे सिलाई लगा के बना देना, एकदम वही फिटिंग आएगी जो pakistani Kameez में आती है। उसका जो कपड़ा हमारा साइड से बचा था, क्योंकि मैंने कपड़ा सिर्फ आपको cutting करना सिखा रहा हूँ, कपड़ा कम लिया है मैंने, ठीक है। इसके बाद हमें इसको डबल करना है और इस तरीके से चार तह में फोल्ड कर देना है। अब चार तह में फोल्ड करने के बाद आपको यहाँ पे क्या करना है, एक निशान लगाना है इधर, उसका एक निशान लगेगा दोस्तों इंची टेप की मदद से यहाँ पे साढ़े तीन इंच पर। फिर जितनी लंबाई है आपके बाजू की, यहाँ पे कितनी लंबाई हमने आपको बताई थी, सत्रह इंच की, ठीक है, सत्रह है तो हम यहाँ पे साढ़े सत्रह पे निशान लगाएंगे और दोनों मार्क को इस तरीके से सीधा कर लेंगे, ठीक है।
सीधा करने के बाद अब यहाँ पर देखिए ये वाली जो जगह है यहाँ पे हमें कितना मेजरमेंट रखना है वो चीज़ समझना है आपको। तो यहाँ पर आपने सैंतीस में प्लस करा पाँच, नाप हो गया बयालीस। बयालीस को हमने भाग चार जगह करा, लेकिन अब इसको हम भाग करेंगे पाँच जगह। तो यहाँ पर हम जब बयालीस को भाग करेंगे पाँच जगह तो तकरीबन तकरीबन नाप निकलेगा आपका एट पॉइंट टू फाइव, ठीक है, इतना निकलेगा। इसमें एक आधी लाइन कम ज़्यादा हो सकती है। तो यहाँ पर बस हमें इंची टेप रखना है और ये निशान लगा देना है। अब दोस्तों यहाँ पे मार्जिन कम है, आपका कपड़ा कम हो तो जोड़ लगा लेना, बस मैं आपको सिखा रहा हूँ। उसके बाद ऊपर की साइड आएंगे, यहाँ पे स्लीव का गोलाई कितनी है, चौदह इंच, क्योंकि pakistani सूट में इधर से भी काफ़ी लूज होती है बाजू वगैरह, ठीक है। तो चौदह का आधा कितना हो गया दोस्तों, सात इंच। इस तरीके से निशान लगाएंगे और कर्व, ये जो हमारा कर्व स्केल है इसको हम इस तरीके से मिलाकर निशान लगा लेंगे। ये निशान लगाने के बाद अब दोस्तों यहाँ पर हम तुरपाई का मार्जिन छोड़ते हुए इस तरीके से इसको हम cutting करेंगे। इधर वाली साइड से जैसे हम बाजू को cutting करते हैं सेम आपको इसी तरीके से cutting करनी है, ठीक है। और फिर ऊपर की तरफ आपको ऐसे जाना है और इसको जितना मार्जिन आप देना चाहते हो उस मार्जिन के हिसाब से cutting कर लीजिए। ये हो गया आपका तुरपाई का फोल्ड, ये आपके साइज का हो गया, ये आपके सेंटर का हो गया कट। अब जो ये कपड़ा बचा है इसमें से आप यहाँ पर इस साइड से आप यहाँ पर जोड़ भी लगा सकते हो, ठीक है, अगर आप लगाना चाहो। ज़्यादातर हम क्या करते हैं, हमें मालूम है कि इसमें लूज मतलब टाइट की शिकायत नहीं आएगी कस्टमर की, तो हम यहाँ पे जोड़ नहीं लगाते, इसी में आराम से बन जाता है। उसके बाद हम इसको ओपन करेंगे और इस साइड से हम काट देंगे इसका फ्रंट। फ्रंट क्रॉस काटना जरूरी है, तो यहाँ पर हम इसका इस तरीके से फ्रंट cutting कर देंगे। फ्रंट cutting होने के बाद दोस्तों यहाँ पे इसकी बाजू भी cutting हो जाती है। तो इसमें मैंने आपको फ्रंट पल्ला बताया कैसे cutting करना है, बैक पल्ले को बताया कैसे cutting करना है, उसके बाद मैंने आपको बताया इसकी बाजू कैसे cutting करनी है। और आप देख रहे हैं बाजू इसमें कितनी लूज है, तो ये चॉइस आपके कस्टमर की आपकी खुद होगी कि इसको इतनी लूज पहननी है या फिर उसको फिटिंग में बाजू पहननी है। कई कई कस्टमर होते हैं उनको फिटिंग लूज चाहिए लेकिन बाजू अपने नॉर्मल स्टाइल में चाहिए। तो आपको मैंने नॉर्मल के हिसाब से भी काफ़ी बाजू cutting करना बताया है, आप उस हिसाब से नॉर्मल बाजू भी cutting कर सकते हो। अगर आप pakistani स्टाइल में cutting करना चाहते हो तो इस, इस तरीके से लूज होगी और इस तरीके से आपका ये जो कपड़ा है ना, जैसे मेरा कम है यहाँ पे आपका ये लूज लूज आएगा पूरा, ठीक। तो दोस्तों आपको ये cutting कैसे लगी हमें जरूर बताना। वीडियो पसंद आए तो लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। और साथ ही दोस्तों जो लोग घर बैठे सिलाई का काम सीखना चाहते हैं तो इस टाइम न्यू ईयर ऑफर चल रहा है, जो कि इस ऑफर में आपको 50% का डिस्काउंट दिया जा रहा है। तो आपको क्या करना है, सिंपल आप हमारी Amina boutique की एप्लीकेशन को प्ले स्टोर से इंस्टॉल कर लें, उसमें आपको जो भी कोर्स चाहिए उसको बाय करके डायरेक्ट सीख सकते हैं, चाहे आप किसी भी कंट्री से हो। और अगर आपको एप्लीकेशन चलानी नहीं आती तो स्क्रीन पे जो नंबर दिया गया है इस नंबर पे WhatsApp मैसेज करके पूरी जानकारी ले सकते हैं। और अगर आपको पैटर्न्स भी चाहिए जिसकी मदद से आप अपने Kameez, ब्लाउज, पैंट, प्लाजो को बहुत फिटिंग में बना सकते हैं, तो उसके लिए भी दोस्तों इसी नंबर पे आप कांटेक्ट कर सकते हैं। मिलते हैं दोस्तों आपसे अगली वीडियो में। Thank you.